गुड मॉर्निंग हिमाचल चलिए नजर डालते हैं हिमाचल की प्रमुख खबरों पर इस मॉर्निंग बुलिटिन इस ब्रॉट टी यू बाई अभिलाशी युनिवर्सिटी चैल चॉक मंडी हिमाचल में नई कलोनिया तैयार कर रहा हिमुडा एक दो महीने में सेल की तैयारी कोरोना महमारी के चलते चमबा में साथ की पून्ड मनाई बकरीद जामा मस्जिद में अता की नमाज बाजारों में डरा रही लोगों की भीड तीसरी लहर को न्योता देने के बन रहे आसार हर जिला में होगा ज्वेलर्स का पंजी करण नहीं लगेगी रेजिस्ट्रेशन फीज युवा विज्ञानिकों को सम्मान से प्रोथसाहन निक्रिशे विश्व विद्याले ने कुलपती उत्कृष्टता सम्मान स्थापित करने का लिया फैसला और अब खबरें विस्तार से कोरोना संकट की वजह से पिछले दो सालों से सुस्त पड़ी हिमाजल प्रदेश हाउसिंग एंड अर्बन डिवेलपमेंट ऑथॉरिटी की रफ्तार अब धीरे धीरे गती पकड़ रही है हिमाजल में हाउस फॉर आल उदेश्य के तहत कारी किया जा रहा है नए कलोनियां तयार की जा रही है कांगड़ा जिला के धरमशाला में एक महीने के भीतर कलोनी को सेल पर लगा दिया जाएगा जबकि दो माह में शिमला की कलोनी भी सेल पर लगा दी जाएगी अन्य कलोनियों को सेल करने को लेकर भी योजनावद धंक से तयारी की जा रही है यह जानकारी बिलासपुर के सरकिट हाउस में विशेश बातचीत के दोरान हिमुरा के वाइस चेर्मेन प्रवीन शर्मा ने दी अब धिरे धिरे और नरीगति विधिया है आँ श्क्रीद पर रही है और जैसे हमारा मॉटो है तो उसको कम्प्रीट करने के लिए काफी नई करोने से हम काम कर रहे हैं जैसे रामपुर में अपर रिवाप कर रहे हैं कि ज्रब चाला में एक खुरोक्त कर रहे हैं दिहरा में हम एक खुरी डिवलोप कर रहे हैं इस तरह से अलग लग जगा पर लगभग हर जगा उर्मिज्ट की डिवलप्मेंट उसे पर रहा मेने दो मेने में शिम्ला वाली भी सेल पे लगा देंगे, रामपुर वाली सेल हो रही है, देरा वाली भी सेल हो रही है, बाकी हर जगा सेल चल रही है। इस वी जितल हो रही है, बाक देको कुछा तानरा देल चल रही है, इस अजीना हो रही है। एम्टेक, एम्फार्मेसी, पीएश्टी, कॉन्टैक्ट फोर मोर डिटेल्स जिला चम्बा में आज एद उल अजाह यानी बकरीद का तेवहार कोरोना महमारी के चलते साधगी पूर्ण तरीके से मनाया गया मुसलिम समुदाय के लोगों ने कॉविट प्रोटोकॉल की पालना करते हुए जामा मस्जिद चम्बा में नमाज अता की कॉविट के नियमों का पालन करते हुए सोशल डिस्टेंस बना कर सभी ने नमाज अता की इस से पहले इस दिन चम्बा के एतिहासिक चोगान नमबर पांच में सभी लोग इकठा होकर ईद की नमाज अता करते थे और एक दूसरे से गले मिलकर ईद की शुवकामनाई देते थे मगर कुरोना महमारी के चलते दो वर्षों से बकरीद सादगी पून तरीके से मस्जिद परिसर में मनाई जा रही है वही मुस्लिम समुदाय के लोगों ने अल्लह ताला से इस कुरोना से पूरे देश को निजात दिलाने की दूआ की महतरम नाजरीन असलाम अलाएकुम रहमत ललह आज एद जुहा ये जामा मस्जिद जिला जंबा में कोविड नाइंटीन के गाइड लाइन्स और सरकार की हिदायत के मताबिक नमाज एद जुहा अदा की जा रही है जिसको पुर्बानी की भी एद कहते हैं और यहां मुक्तसर से वक्तों में 10-15 मिनट में एद जुहा की नमाज अदा की गई और सरकार के गाइड लाइन और हिदायत के मताबिक सोशल डिस्टेंसिंग यानि दूरियों के मताबिक रहकर नमाज अदा की गई पहले तो मज़ितान में 94 में अदा करते थे लेकिन अब जब यह महमारी है तो यह मुनासिब बात नहीं है कि वहां अदा की जाए और इसी वजह से यहां मुक्तसर सी जमात करके जामा मस्जिद जिलाचंबा में जम अन्यजिद की नमाज अदा की जा रही है जाने अन्जाने कही यह भीड ववाहनों का जमावड़ा कुरोना की तीसरी लहर को न्योता तो नहीं पंच्रुखी क्षेत्र में लोगों की विशेशकर बच्चों की आबाजाही के साथ सैंक्डों वाहनों के आड़े तिर्चे खड़े रहकर भीड को बढ़ाने से कुरोना की तीसरी लहर की और बढ़ने के संकेत नजर आ रहे हैं हालाकी लोग मास्ट पहने तो हैं पर लोगों की भी डरा रही है उपर से सड़कों के किनारे खड़े वाहनों की वजह से निकलना मुश्किल हो जाता है ये वाहन हाज से को तो न्योता दे ही रहे हैं, साथ ही लोगों को एक दूसरे को छूते हुए निकलने को मजबूर कर रहे हैं BIS परवाणों के अधिकारियों द्वारा जिलामंडी मुख्याले में सराफ स्वर्णकार वेलफेर एसोसियेशन के तत्वावधान में एक हॉल मार्किंग प्रशीक्षन वपंजीकरन कैम्प का आयोजन किया गया सराफ स्वर्णकार वेलफेर असोसियेशन जिला मंडी के प्रधान आशुतो उश्पाल ने कहा कि भारत सरकार ने हॉल मार्किंग को अनिवारे कर दिया है और B.I.S. स्वयम ज्वेलर्स के लाइसंस पंजिकरन के लिए हर जिला में जा रही है उन्होंने बताया कि B.I.S. के वेग्यानिक सौरब वर्मा ने कहा है कि जब से हॉल मार्किंग अनिवारे हुई है तब से भारत सरकार ने रेजिस्ट्रेशन फीज समाप कर दी है जिससे अधिक से अधिक ज्वेलर्स पंजिकरित होकर हॉल मार्क ज्वेलरी बेच सकेंगे आज 30 नए लोगों ने जुला मंडी में पंजिकरन करवाया है आज Bureau of Indian Standard के अधिकारी मंडी में जो सौरणकार है जो लोग रिजिस्टर नहीं हुए थे जिन्होंने हॉल मार्किंग के लिए लाइसिस नहीं लिया था उनके लिए क्याप मंडी में लगाया गया है मंडी जिला के जो सौरण के विवसाई हैं उनके लिए और यहां पर रिजिस्ट्रेशन की जा रही है आज और इसी के तहट जो है मंडी जिला के जगाओं से जो है स्वरंकार यहां पर रिजिस्ट्रेशन करवाने के लिए आए हैं साथ ही में जो व्यू आफ इंडियन स्टाडर्ट के अधिकारी हैं वो लोग भी मुझ्वेलर्स के मन में जो शंका है यू आईडी को लेकर और हॉल मार्किंग को लेकर उन सब समस्याओं के बारे में भी समस्याओं का निराकरन कर रहे हैं और किस तरह से यह प्रोसेस आगे च आ रहा है और आशा करते हैं कि आने वाले समय में सवी जो स्वनकार हैं किंद्र सरकार के निर्देशों के नुसार अच्छी सुषुद्ध ज्वेलरी धाकों को प्लब्द करवाएंगे साथी पारदर्शता के साथ धाकों को जो है दसमान मिलेगा प्रदेश क्रिशी विश्वविद्याले ने सर्वश्रेष्ट विभाग सम्मान तथा करियर में शुरुवाती उत्क्रिष्ट अनुसंधान के लिए कुलपती उत्क्रिष्टता सम्मान स्थापित करने का निर्ने लिया है विश्वविद्याले के युवा वैग्यानिकों को उनके शुरुवाती पांच साल के प्रोफेशनल करियर में उत्कृष्टता लाने तथा विभागों के बीच प्रतिस परदा की भावना विक्सत करने के लिए ये पुरसकार अधिसूचित किये जाएंगे कृष्वविद्याले प्रबंधन के अनुसार महाविद्याले में उत्कृष्ट कारिय हुए हैं और यह सब शोध कारे हिमाचल प्रदेश राज की स्वर्ण जयन्ती वर्ष के दोरान आसानी से समझने योग्य लिखित वद रिश्य साधनों के माध्यम से पशुपालकों और क किसानों तक पहुंचने भी चाहिए यह उनकी परफॉर्मेंस बेस्ट होगा उसके लिए हमने परक्रिया शुरू करते हैं इसी तरह से दूसरा जो भी हमारे जिस वग्यानिक के पांच वर्ष अभी नहीं हुए हैं पांच वर्ष से नीचे हैं उनके लिए एक अरली रिसर्च करियर अवार्ड वाइस चांसलर् बग्यानिक के लिए यह हम पुर्ष का विश्विद्याले की तरफ से देंगे और इसके लिए हमने परफॉर्मा बनाना शुरू कर दिया और दूसरी जो हमारे परशाशनिक जो इसके लिए परक्रिया हैं उनको कम्प्लीट करने के लिए कारे शुरू हो चुका है मेरा तीन वर्ष में तीन वार ये परक्रिया मैं करूं और इससे बग्यानिक के अंदर एक परतिस परधा की भाबना रहेगी और आगे बढ़ने की परक्रिया भी रहेगी और उनकी दिलचस्ती भी रहेगी इसी तरह से जो तूसरे विभाग हैं उनके अंदर भी ये जागती लाना हम झाल झाल